फिफ्ट, एक फार्मर के पास अच्छा खासा खाना है 20 अनिमल्स का, ठीक है, अपने कैटल के अंदर, कैटल का मतला होता है जहां पर रख रहा है सब को, कितने दिन का है, 6 दिनों का उतके पास खाना है, 20 अनिमल्स के हिसाब से, ठीक है, तो वो कितने दिन तक उन्हें फूड खिलाते रहेंगे, या फिर कितने टाइम तक उनका फूड बचा रहेगा, कि अगर, अगर 10 अनिमल्स और जादा आ जाएं, उनके कैटल के अंदर, ठीक है, यानि कि 20 से 10 अनिमल्स और एड हो गए, इसका मतलब 30 अनिमल्स हो जाएं, तो क कितने टाइम तक उनका फूड चलेगा, या फिर कितने दिन तक उनका फूड चल सकता है, कि पहले कितने दिन तक उनका फूड चल सकता है, या कि पहले कितने दिन तक चल रहा था, जब वो किसके लिए था, 20 अनिमल्स के लिए था, राइट, चलिए, लगाते है, सबसे पहल भूट ताइम या फूर ङbes टाइव पिर देशुक मेरे से चुझा में रिख लिएप चैने खरनी के लिए उसे हम क्या कर ल देगे उन्हें बचेंगे या फिर कितने दिन का खाना उनके पास रहेगा कि वो कितने उन्हें खिला सकते हैं कितने number of days तक उन्हें वो खिला सकते हैं वो हमने लेट कर लिया है ठीक है इन्वर्सली परोशनल होगा है जो हमारे अनिमल लिए बढ़ गए यानि कि उसी तरही के से जैसे हमारे number of population अगर किसी कंटरी की बढ़ जाती है तो पर पर…… पर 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 सन जो लैंड होगी वो क्या हो जाएगा क्या हो जाएगी है इस तरही के से अगर आनिम इंक्रीज हो गए किसी cattle में तो उन्हें खिलाने की जो वल्लब इनफ जो खाना होगा वो क्या हो जाएगा कम हो जाएगा अब हमें के निकाल लिए एकी वैली निकाल लिए एक्स वाई जीगल स्टो एक्स वन वाई वन ठीक है एक्स की है नंबर ओफ एनिमल्स यानि की 20 कितने दिन तक खिला सकते हैं six days तक अब कितने हो गए नंबर ओफ एनिमल्स 30 और कितने दिन तक खिलाना है उसकी वैल्यू हमने लेड कर रखी है एक ठीक है यह कटे सब इससे यह से गटा तो कितना हुआ वह फोर डेस तक उनको क्या करेंगे खिला सकते हैं उन्हें चारा खिल सकते हैं कितने दिन तक कितने दिन तक कितने दिन तक खिला सकते हैं यह इससे घटा पांच आगया पांच इससे घटा ठीक है यह कितना दिन खिला सकते हैं फोर डेस तक वह इन्हें खिला सकते हैं फार्मर जो है खाना खिला सकता है फोर डेस तक यानिकि पहले वह कितने दि इंक्रीज हो गए 10 हैनि इनकी 30 होन गए चीक है